तो hi friends, welcome channel fact Ganesha. तो दोस्तों, श्री राम नवमी के दिन, इस दिन प्रभु रामचंद्र अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। तो हाँ दोस्तों, इस मौके पर आप अपनी जो भी परेशानियां हैं, जो भी आपके जीवन में चलती आई परेशानी है, उसे राहत पा सकते हैं। तो दोस्तों, इस उपाय को करके आप अपने जीवन में पूरा जीवन सुखमय जीवन बना सकते हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में एक ही उपाय बताऊंगा जिसे आप अपनी हर समस्या, मतलब जो भी आप नौकरी करते हैं, व्यापार करते हैं, कोई भी काम धंधा करते हो, उससे आपको राहत जरूर मिलेगी और आपके घर में लक्ष्मी अवश्य टिकेगी। तो दोस्तों, ये वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल बटन पर क्लिक जरूर करें। तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो से। तो दोस्तों, श्री प्रभु रामचंद्र का जन्म दिवस मतलब श्री रामनवमी कहा जाता है। तो दोस्तों, रामनवमी के दिन आप सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करें और अपनी पूजा पाठ अवश्य करें। तो दोस्तों, जो नियमित रूप से आप पूजा पाठ करते हैं सुबह उठकर, वो अवश्य करें और पूरे श्रद्धा और विश्वास से ये उपाय करते हैं तो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट मैं बोल दूँ, आपको रिजल्ट अच्छे ही आएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये आप उपाय करते हैं तो ये आप अपने श्रद्धा और पूरे विश्वास से करिएगा। मैं बता दूं आपको, ये आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देंगे। तो दोस्तों, सुबह इस दिन रामनवमी के दिन आप सुबह जल्दी उठिएगा और स्नान आदि करके पूजा पाठ पूरी करके आप पूजा घर में अपने ग्यारह बजकर चालीस मिनट को पूजा घर के सामने बैठेगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि ग्यारह बजकर चालीस मिनट से बैठने से आपके बारह बजे तक आपका मंत्र जाप पूरा होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि बारह बजे श्री रामनवमी श्री रामनवमी का राम प्रभु रामचंद्र जी का जन्मदिन माना जाता है। तो दोस्तों, इस ठीक बारह बजे समय तक आपका मंत्र जाप पूरा होना चाहिए। तो दोस्तों, मैं आ, आज आपको ये उपाय बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, सुबह आप स्नान आदि करके पूजा पाठ करके ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर आप पूजा घर के सामने बैठेगी। आप जिधर भी पूजा करते हो उस जगह पर आप बैठेगा और आपका मुंह पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, पूर्व दिशा की ओर मुंह करके आप बैठिएगा। और फिर बैठने के बाद दोस्तों, आपने जेब से एक रुपए का कॉइन अवश्य निकालेगा। तो दोस्तों, ये कॉइन आप एक थाली में ले सकते हैं, उस पे आप पानी से उसको स्वच्छ कीजिएगा। तो दोस्तों, इसे स्वच्छ करने के बाद उस पर पानी डालिएगा और फिर दूध डालिएगा। तो दोस्तों, ये आप अर्पण करने के बाद उस समय आप ओम गण गणपति नमः का ग्यारह बार मंत्र अवश्य बोले। तो दोस्तों, ये होने के बाद आप एक घी का दीपक पूजा घर में लगाएगा। जी हाँ दोस्तों, ध्यान से सुनिए, घी का दीपक आप पूजा घर में अवश्य लगाएगा। तो घी का दीपक लगाने के बाद आप उस कॉइन के ऊपर कुमकुम अक्षदा से पूजा कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको कुमकुम लगाए, हल्द लगाइए और उसकी पूजा करिए और चावल के कुछ दाने उस पर रखिए। तो दोस्तों ये पूरा सब होने के बाद आप इसको ग्यारह बजकर चालीस मिनट से ये शुरुआत करनी है। तो दोस्तों ये करने के बाद आप आँख बंद करके श्री राम श्री राम श्री राम ये आपको एक सौ आठ बार ये मंत्र जाप करना है। जी हाँ दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, पूरे एकाग्रता से आपको श्री राम श्री राम श्री राम ये मंत्र आपको एक सौ आठ बार करना है। तो दोस्तों एक सौ आठ बार मंत्र पूरा होने के बाद आप अपनी इच्छा मन ही मन में प्रभु रामचंद्र जी से कहिएगा, जो भी आपकी परेशानी है आपकी नौकरी के बारे में, यदि आपको नौकरी नहीं लग रही है तो नौकरी के बारे में, यदि आपका व्यापार है, दुकान है, कोई काम धंधा नहीं चल रहा है, इसके बारे में आप प्रभु रामचंद्र जी से मन ही मन आपकी इच्छा बोल देनी है और बोल देने के बाद आप आंखें खोल सकते हैं। तो दोस्तों आंखें खोलने के बाद आप क्या करिएगा, वो आपका एक रुपए का सिक्का है वो वैसा ही हाथ पे लेने का, और आप जिस पर पैसा रखते हैं, जिस तिजोरी में आप पैसा रखते हैं, उस तिजोरी में ये पैसे को श्री राम नाम का जाप करते हुए उस तिजोरी में आप एक रुपए का सिक्का डाल देना है, मतलब उसे संभाल कर रखना है। तो दोस्तों ये एक रुपए का कॉइन आपको किसी को देने का नहीं है। तो दोस्तों ये एक रुपए का कॉइन आपकी बरकत है, ये आपके घर में बरकत बढ़ाती है। तो दोस्तों ये अवश्य ध्यान रखिए, ये एक रुपए का कॉइन अपने तिजोरी में रखिएगा, फिर अगले दिन से देखो क्या क्या चमत्कार होते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये उपाय बहुत ही सफल उपाय है, ये सभी ने किया है, आप भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये अच्छा उपाय है, ये करके आप अपने जीवन में पूरा जीवन सुखमय जीवन बिता सकते हैं। मतलब आपकी नौकरी थोड़े ही दिनों में लग सकती है, आपका व्यापार चलने के योग आ सकते हैं। तो दोस्तों ये उपाय अवश्य कीजिएगा, क्योंकि रामनवमी का पर्व बड़ा अच्छा माना जाता है और श्री राम प्रभु सब पर कृपा बरसाते हैं। तो दोस्तों ये उपाय अवश्य कीजिएगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर अवश्य कीजिएगा। धन्यवाद।